विश्प प्रशेद चित्रकोट वाटरफॉल घूमने आई युवक ने अचानक छलांग लगा दी जिसके बाद युवक के दोस्तों ने चिलाना शुरू कर दिया लेकिन तेज गती से गिर रही धारा युवक को कही दूर बहा कर ले गई बताय जा रहा है कि कॉंड़ गाओ का रहने वाला विकास दुगगड नामक युवक वाटरफॉल के पास पहुचा और अचानक नीचे कूंद गया अन्य परेड़को और विकास के दोस्तों ने जैसे ही उसे कूंद ते देखा वह चिलाने लगे फॉरन चित्रकोट चौकी को इसकी सूजना दी गई जिसके बाद वाटरफॉल में तेज बहाव की चलते SDRF की टीम नीचे नहीं उतर पाई फिलाल वाटरफॉल में कूंदे युवक की तलाश जारी है लगातार दो दिनों तक हो रही बारिश के चलते चित्रकोट वाटरफॉल रोदर रूप में हैं ऐ कैसे में युवक की तलाश में पुलिस और SDRF की टीम तलाशी अभियान में सफल नहीं हो रही है यही पहली मरतबा नहीं है जब किसी ने वाटरफॉल में कूंद कर अपनी जान ना दी हो इससे पहले भी कई मामले सामने आ चुके हैं जिसमें वाटरफॉल से कूंदे इस रपुट से यहां पे चलांग लगा दिया है उसके चबपल और उसके जो साथ आये हुए थे चालक उसके माध्यम से जानकारी मिला कि यह इस और चलांग लगा दिया है वो मानसिक रोप से अपने पारेवारिक दिक्कतों के कारण यहां पे घटना किया हुआ है और जैसे ही हमें जानकारी मिली कि एक वेक्ति है यहां से चलांग लगा दिया है तो हमारा स्टाफ तूरंत यहां पे आ गया और HDRF के टीम के द्वारा अभी उसकी खोजबिंग की जा रही है हाँ उस समय जैसे ही वो देखा कि कंसल्टीना के नीचे कुछ हरकत कर रहा है और उस पार जाने की कोशिस कर रहा है तो हमारे जवान ने उसको रोका सीटी बजाया और आस पास के लोगों ने भी साथ मिलकर उसको रोकने का प्रयास किया लेकिन उनकी मनशा कुछ अलग ही थी क कुछ अलग कूदने के ही था इस कारण वो चलांग लगा दिया और हमारे जवान उसके पीछे दोंड रहा है रेस्की ऑप्रेशन अभी भी जारी है इस्टीरिफ टीम के द्वारा आया हुआ है लेकिन पानी का बहुत तेज होने के कारण अभी सर्च ऑप्रेशन किया ही जा आया है